नमस्कार दोस्तों, राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती की परीक्षा तिथि को लेकर के बड़ा अपडेट निकल कर आया है। दोस्तों, आप सभी का एक बड़ा सवाल यही था कि सर इसकी एग्जाम कब आयोजित की जाएगी। तो दोस्तों आज एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा को लेकर। आइए आपको बताते हैं क्या अपडेट है। राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा का इंतजार कर रहे अभ्यर्थियों के लिए बड़ा अपडेट। पुलिस मुख्यालय द्वारा कांस्टेबल भर्ती परीक्षा के लिए कोई अभी आधिकारिक नोटिस नहीं जारी किया गया है दोस्तों। ऐसे में मार्च अप्रैल में होने वाली राजस्थान बोर्ड और कॉलेज की परीक्षा से पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा का कार्यक्रम प्रभावित हो सकता है दोस्तों। दोस्तों आपको पता है कि राजस्थान के अंदर की जो बोर्ड माध्यमिक परीक्षाएं हैं वो 24 मार्च से स्टार्ट होने जा रही है। ऐसे में पुलिस मुख्यालय का कहना है कि अगर अगर कांस्टेबल भर्ती परीक्षा मार्च महीने में करवा दी जाएगी तो बोर्ड परीक्षाएं और कांस्टेबल भर्ती की परीक्षाओं में टकराव हो सकता है। इसलिए दोस्तों मानकर चलिए कि मार्च महीने के अंदर कांस्टेबल भर्ती परीक्षा नहीं आने वाली है। आगे देखिए दोस्तों, बोर्ड की परीक्षा को शुरू होने में सिर्फ महीने भर का समय बाकी है, लेकिन अभी राजस्थान पुलिस मुख्यालय ने कांस्टेबल भर्ती के लिए तारीखों का ऐलान नहीं किया है। संभवतः अगर एग्जाम मार्च से शुरुआत में नहीं करवाई जाती है तो कांस्टेबल परीक्षा और कांस्टेबल भर्ती परीक्षा की तिथि में टकराव हो सकता है। जी हां दोस्तों, यही बात सामने आ रही है क्योंकि मार्च महीने के अंदर बोर्ड परीक्षाएं हैं, इसलिए राजस्थान बोर्ड जो है राजस्थान पुलिस की एग्जाम मार्च महीने में तो कम से कम नहीं करवाएगा। अगर फ्रेंड्स आप सोच रहे होगे कि मार्च परीक्षा तो 24 मार्च को स्टार्ट होने वाली है, क्या पुलिस मुख्यालय 24 मार्च से पहले परीक्षा आयोजित कर सकता है? तो फ्रेंड्स ऐसा नहीं है। अगर 24 मार्च से पहले परीक्षा तिथि आयोजित होती तो अभी तक कर कब की ही पुलिस की परीक्षा तिथि आ जाती सामने, क्योंकि दोस्तों ऐसा तो है नहीं है कि कल आपकी एग्जाम होने वाली है इससे दो चार दिन पहले ही परीक्षा तिथि घोषित कर दे, ऐसा तो बिल्कुल नहीं है। एग्जाम कराने से कम से कम 20 से 25 या फिर एक महीने पहले तो पुलिस की तिथि घोषित होगी फ्रेंड्स। इसलिए मार्च महीने में तो संभवतः एग्जाम नहीं होगी। उसके बाद में जैसे ही बोर्ड परीक्षाएं खत्म हो जाती हैं उसके बाद में राजस्थान पुलिस की जो एग्जाम डेट है वो कभी भी घोषित हो सकती है दोस्तों। तो दोस्तों अभी भी आपके पास में भरपूर मौका है, आपके पास और समय मिल जाएगा तैयारी करने का। तो फ्रेंड्स आप तैयारी बिल्कुल बंद मत कीजिए, तैयारी आप कंटिन्यू करते रहिए, क्योंकि अगर आप तैयारी को स्किप कर देंगे तो उसके बाद में आपकी तैयारी कंटिन्यू नहीं रह पाएगी, आप कंटिन्यू तैयार नहीं रह पाएंगे। इससे आपका सरकारी नौकरी का सपना टूट सकता है दोस्तों। इसलिए आप अपनी तैयारी जारी रखें। अगर राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा की तिथि या किसी भी कोई भी अपडेट सामने निकल कर आती है तो सिलेक्शन क्लासेज पर आपको सबसे पहले अपडेट कर दिया जाएगा दोस्तों। इसलिए अगर किसी भी भाई ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। मिलते हैं अगले अपडेट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय किसान, वंदे मातरम।